rhetan tmt company के ऊपर अपन लोग विशेष चर्चा करेंगे इस वीडियो में। हो सकता है कि आपको ये वीडियो थोड़ी सी बोरिंग लगे, लेकिन धैर्य के साथ अगर आप देखेंगे तो लगभग आपके हर एक निवेश निर्णय इस कंपनी से संबंधित बिल्कुल सटीक होंगे। मैं हूं विशाल राज ठाकुर और मेरा आप लोगों के साथ कोई लाभ और हानि का रिश्ता नहीं है, भाईचारे का रिश्ता है, इसलिए ये वीडियो आप लोगों के लिए ये रिकॉर्ड हो रही है। सबसे पहली चीज़, जो rhetan tmt company है वो स्टील मैन्युफैक्चरर है। साथ में इस कंपनी का मार्केट कैप लगभग बारह सौ करोड़ या फिर साढ़े बारह सौ करोड़ के करीब में है। कंपनी के शेयर के भीतर लास्ट ट्रेडिंग डे के दिन लगभग बीस प्रतिशत तक का उछाल आया था और यही देखकर रिटेल निवेशकों को लगता है कि स्विंग ट्रेड करने का बढ़िया मौका है। तो क्या हो सकती है आगे की रणनीति आप लोगों के लिए, उस पर भी चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले अपन लोग कंपनी के फाइनेंशियल्स पे बात कर लेते हैं और कंपनी की वैल्यूएशन पे, क्योंकि अगर आप वैल्यू निवेशक हैं और आप चाहते हैं कि लॉन्ग टर्म में बढ़िया वेल्थ बनाना, तो वैल्यूएशन पे चर्चा करना बहुत जरूरी है। सबसे पहली चीज़, कंपनी की जो पीई रेशियो है वो तीन सौ के ऊपर या फिर उसके करीब में चल रही है, जो कि इसको एक्सपेंसिव बना देती है। इंट्रिंसिक वैल्यू की अगर बात कर लें तो इंट्रिंसिक वैल्यू इसकी लगभग छः रुपये के करीब में ही बैठ रही है और जो शेयर के भाव जिस पे ये ट्रेड कर रहा है वो लगभग साढ़े पंद्रह रुपये है, यानी कि छः रुपये का माल आपको पंद्रह साढ़े पंद्रह रुपये में मिल रहा है। ये तो बात रही वैल्यू निवेशकों के लिए। और अच्छी बात यह है कि कंपनी की रेवेन्यू में बढ़िया ग्रोथ हो रही है और साथ में ही कंपनी के जो शुद्ध लाभ है वहाँ भी कंपनी अच्छे लाभ कमाने में सामर्थ्य है, कंपनी कमा रही है। लेकिन आगे की चीज़ ये है कि कंपनी भैया किस पोजीशन पे है, कंपनी की कॉम्पिटिटर कंपनियां कौन-कौन सी हैं, क्योंकि लॉन्ग टर्म में अगर किसी भी कंपनी को सर्वाइव करना है तो बढ़िया चीज़ तो उसके लिए ये है कि अपने रेवेन्यू को बढ़िया से बढ़ाए, साथ में शुद्ध लाभ कमाए और तीसरा अपने कॉम्पिटिटर्स को बढ़िया कॉम्पिटिशन दे सके, तब जाके वो कंपनी सर्वाइव कर पाती है। उन सारी चीज़ों पर चर्चा होगी, लेकिन पहले फाइनेंशियल्स पे बात कर लेते हैं। धैर्य के साथ आप इस वीडियो को देखिए, ये वीडियो आपके काम की ही है। दूसरी चीज़, कंपनी की अगर आप रेवेन्यू के अलावा कंपनी के आय, आप और बैलेंस शीट पे नज़र डालें और कंपनी के अगर आप टोटल एसेट्स और मशीनरी पे नज़र डालें तो कंपनी के पास एसेट्स दो हज़ार इक्कीस में लगभग चालीस करोड़ के करीब में थे, वहीं लगभग साठ करोड़ के दो हज़ार बाईस में, तेईस में एक सौ बारह करोड़ और चौबीस में एक सौ चौदह करोड़ के करीब में है। ये कंपनी के भीतर दर्शा रहा है कि कंपनी भैया धड़ाधड़ एसेट्स लगा रही है और कंपनी अगर एसेट्स लगा रही है इसका मतलब साफ-साफ यही है कि अपने ऑर्डरों को एग्जीक्यूट करने के लिए कंपनी एसेट्स लगा रही है, वरना फालतू में कंपनी एसेट्स पे एसेट्स नहीं ठोके जाती। इसके बाद में, और यही चीज़ आपको ये बता देता है कि कंपनी की मैनेजमेंट अच्छी है, तभी तो ऑर्डर बुक अच्छे हुए और उन्हीं ऑर्डर को एग्जीक्यूट करने के लिए कंपनी एसेट लगाई। इसके अलावा कंपनी के रिजर्व कैश की बात कर ले तो दो हज़ार तेईस तक रिजर्व में कैश नहीं थे कंपनी के पास, लेकिन दो हज़ार चौबीस के वित्तीय वर्ष में लगभग साढ़े पाँच करोड़ के करीब में कंपनी के पास रिजर्व में कैश है, जिनका उपयोग कंपनी कर सकती है अपने एसेट्स को बढ़ाने में, खुद के एक्सपेंसेस पे, खुद के एक्सपेंसेस वगैरह पे, बाकी जो भी कार्य रहते हैं उस काम को करने के लिए कंपनी इस कैश का उपयोग कर सकती है। इन सारी पैरामीटर्स पे, इनकम स्टेटमेंट हो, बैलेंस शीट हो या फिर कैश फ्लो हो, उन सारे पैरामीटर्स को ये फुलफिल कंपनी कर दे रही है अभी तक।
तो फंडामेंटली कंपनी ठीक ठाक है, लेकिन दिक्कतें अब शुरू होती हैं कि कंपनी की जो कॉम्पिटिटर कंपनियां हैं वो बहुत खतरनाक खतरनाक कंपनियां हैं। स्टील मैन्युफैक्चरर जो कंपनी है, यहाँ तो कुछ छोटे छोटे कंपनियों के नाम आ रहे हैं, लेकिन मार्केट में आपको भी पता है कौन कौन सी दिग्गज कंपनियां खड़ी हुई हैं। इसके अलावा शेयर होल्डिंग पैटर्न इसके थोड़े से गड़बड़ है। कंपनी के भीतर प्रमोटर के स्टेक पर्याप्त हैं, लगभग बासठ प्रतिशत के करीब है, लेकिन दिक्कत वाली चीज़ ये है कि इस कंपनी के भीतर मार्च 2023 में फॉरेन इंस्टीट्यूशंस के स्टेक थे, लेकिन वही लगातार कंपनी के स्टेक कम होते होते जून 2024 में फॉरेन इंस्टीट्यूशंस के स्टेक बिल्कुल खत्म हो गए और साथ में ही बाकी कोई इंस्टीट्यूशंस और बाकी कोई फंड हाउसेस के स्टेक नहीं है इस कंपनी के भीतर, जो कि एक शक का घेरा बना देती है। मैं नहीं जानता कि क्या सच है क्या नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं अगर कंपनी इतनी अच्छी रहती तो इनके स्टेक्स होते, लेकिन वो स्टेक्स नहीं है इस कंपनी के भीतर फंड हाउसेस के, जो कि हम रिटेल निवेशक से ज़्यादा जानते हैं किसी भी कंपनी के बारे में। और बहुत हद तक तो ऐसी भी सिचुएशन होती है कि वो कंपनी के इनसाइडर इन्फॉर्मेशन को भी एक्सेस कर लेते हैं जो कि फंड हाउसेस होते हैं, तभी वो पैसे कहीं डालते हैं। तो यहाँ पे वो चीज़ मिसिंग है, हो सकता है कोई और बात हो। बाकी कंपनी डिविडेंड की बात कर लें तो कंपनी कोई डिविडेंड वगैरह नहीं देती है। कंपनी के ऊपर कर्ज भी है थोड़ा बहुत, लगभग बारह साढ़े बारह करोड़ के करीब में कंपनी के ऊपर कर्ज है और साथ में ही डिविडेंड नहीं देती है ये कंपनी, वैल्यूएशन थोड़ा सा हाई है। अच्छी और बुरी चीज़ों के बारे में आपको पता चल गया। स्विंग ट्रेडरों के लिए अगर बात कर लें तो कंपनी का शेयर अगर सोलह रुपये को ब्रेकआउट करता है तो बढ़िया इसमें साढ़े सत्रह रुपये तक के ग्रोथ आ सकते हैं। अगर उसके नीचे गया, अगर ब्रेकआउट नहीं हुआ तो आराम से ये फिर तेरह साढ़े रुपये और बारह रुपये के करीब में ये कंपनी का शेयर आ जाएगा। इस बात का आप ध्यान रखिएगा। बाकी किसी भी तरीके का निवेश निर्णय लेने से पहले आप अपने वित्तीय सलाहकार से एक बार परामर्श ले लीजिएगा कि वो क्या कह रहे हैं। अगर वो कहते हैं खरीदने के लिए तो आप खरीद लीजिएगा, या फिर बेचने के लिए बोलते हैं तो आप बेच लीजिएगा। लेकिन वैल्यूएशन का ख्याल मेरी तरफ से एक्स्ट्रा राय यही रहेगी कि भैया वैल्यूएशन का ख्याल रखिएगा। ज़्यादा एक्सपेंसिव शेयर लेके अपने पोर्टफोलियो में भरना मुनाफे का सौदा नहीं होता है। बढ़िया वैल्यूएशन पे लेंगे तो हमेशा काम आएगा। ये वीडियो अच्छा लगा हो, बातें मेरी आपको समझ में आ गई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब आप कर लीजिए। धन्यवाद। कंपनी वैसे अच्छी है, फंडामेंटली कंपनी ठीक ठाक है, बस इंस्टीट्यूशंस के स्टेक नहीं है इसके भीतर, और साथ में ही कंपनी के भीतर जो मैंने दिक्कतें आपको बताई हैं उसको एक बार आप देख लीजिएगा। वैल्यूएशन और कंपनी के भीतर इंस्टीट्यूशन के स्टेक, यही मेजर कंसर्न है इस कंपनी को लेके। बाकी सारी चीज़ें फिलहाल ठीक लग रही है। धन्यवाद।